Hello friends, welcome to my channel mobile repair trick. आज की इस वीडियो में हम easy Jtag plus box का ट्रेनिंग लेसन 4 बना रहे हैं, जिसके अंदर हम बात करने वाले हैं Read Firmware by Vender. मतलब कि किसी भी हम फ़ोन से उसके अंदर की फर्मवेयर को कैसे रीड कर सकते हैं बाय वेंडर, इसके अंदर जो वेंडर ऑप्शन होता है उसकी मदद से इस वीडियो में आपको डिटेल में बताने वाले हैं।
सब्सक्राइब कीजिए हमारे youtube channel को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए हमारे लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन के लिए।
किसी भी फ़ोन से अगर आप फर्मवेयर रीड करना चाहते हैं किसी और फ़ोन में राइट करने के लिए, तो easy JTAG से इजीली उसके अंदर हो जाता है। तो देखिए, जो हमारा यूएफआई बॉक्स होता है उसके अंदर एक ऑप्शन होता है यूज़र एरिया करके, जिसमें जाकर के आप जितने भी जो ईएमएमसी के अंदर पार्टीशंस होते हैं उसे आप देख सकते हैं। वहीं से आप चाहे तो सिक्योरिटी फाइलों को रीड कर सकते हैं या फिर उसकी पूरी फर्मवेयर को रीड कर सकते हैं। लेकिन देखिए easy JTag plus box में ऐसा नहीं होता है। Easy JTag plus box के अंदर यहाँ पर वेंडर करके ऑप्शन होता है, जैसा आप देख सकते हैं यहाँ पर रीड बाय वेंडर, तो यहाँ पर रीड बाय वेंडर होता है। ये देखिए, इसमें नाम अलग है लेकिन इसका सिस्टम पूरा वैसा ही होता है। देखिए फ्रेंड्स, जितने भी ईएमएमसी के बॉक्स होते हैं उन सभी का काम करने का तरीका अलग होता है और सारे ही ऑप्शन उसमें अलग-अलग तरह से होते हैं, यूज़ किए जाते हैं। किसी में अलग नाम से यूज़ किए जाते हैं, किसी में उनका काम करने का तरीका अलग होता है, कुछ मायने में वो एक जैसे होते हैं, मतलब कुछ मायने में वो ऑप्शंस एक ही होते हैं लेकिन उन्हें अलग-अलग नामों से यूज़ किया जाता है या अलग-अलग तरीकों से किया जाता है। वैसे जो हमारा यूएफआई बॉक्स होता है उसके अंदर जो हमारा यूज़र पार्टीशन होता है उसके लिए एक अलग टैब बना होता है, लेकिन जो हमारा easy JTag box होता है, easy JTag plus box जो होता है उसके अंदर इसे रोम वन के नाम से जाना जाता है। और देखिए, जैसे हम उसमें यूज़र एरिया में जाकर के सिक्योरिटी फाइलों का बैकअप करते हैं या फिर पर्टिकुलर उस पार्ट, मतलब ईएमएमसी के यूज़र पार्टीशन में से किसी पर्टिकुलर एक पार्टीशन या जो सिलेक्टेड हम पार्टीशन करना चाहते हैं जिनका बैकअप लेते हैं तो रीड या राइट या इरेज करते हैं, वैसा ही easy JTag के अंदर भी होता है। लेकिन easy JTag के अंदर यूज़र एरिया नहीं होता है, इसके अंदर रीड बाय वेंडर होता है। देखिए जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, यूएफआई बॉक्स में क्या होता है कि जब भी हम किसी ईएमएमसी को आइडेंटिफाई करते हैं और अगर हम यूज़र टैब में जाते हैं तो वहाँ पर हमें सारे पार्टीशन दिखने लगते हैं ईएमएमसी कनेक्ट होने के बाद। लेकिन देखिए easy JTag plus box में ऐसा नहीं होता है। अगर हम इसमें ईएमएमसी आइडेंटिफाई भी करते हैं तब भी इसमें, क्योंकि देखिए इसमें यूज़र एरिया की जगह वेंडर होता है जिसे रीड बाय वेंडर कहा जाता है, और एक राइट बाय वेंडर होता है। राइट बाय वेंडर हम आपको नेक्स्ट लेसन में बताएंगे, अभी हम आपको रीड बाय वेंडर बताएंगे। तो जैसा हमारे यूएफआई बॉक्स के अंदर यूजर एरिया होता है वैसा ही easy JTag के अंदर रीड बाय वेंडर होता है। लेकिन यूएफआई बॉक्स में जब भी आप ईएमएमसी को आइडेंटिफाई करते हैं तो आप उसके बाद में अगर जब यूजर टैब में जाते हैं तो वहां पर आपको यूजर जो एरिया होता है उसमें सारे वो पार्टीशन दिखते हैं, जैसे कैश सिस्टम, यूज़र और सिक्योरिटी फाइल, मतलब जो भी जितने भी पार्टीशन हमारे यूज़र एरिया में होते हैं वो सब आपको दिखते हैं। लेकिन easy JTAG में क्या होता है कि जब भी आप ईएमएमसी आइडेंटिफाई करते हैं तब यहाँ पर कुछ भी नहीं आता। यहाँ पर हमें सीपीयू मतलब जो हम चिपसेट होता है, मतलब हमारा जो सीपीयू होता है उसके हिसाब से यहाँ पर हमें सिलेक्ट करना पड़ता है। उसके बाद में हमें पार्टीशंस को फाइंड करना पड़ता है, तब जाकर के उसके अंदर जो यूज़र एरिया के अंदर जितने भी पार्टीशंस या जो फाइलें या सिक्योरिटी फाइलें जो भी कुछ होता है वो हमें तब दिखाई देता है। तो इसलिए इसमें इस वीडियो में हम एक अलग मॉडल की ईएमएमसी का यूज़ करेंगे जिसमें से हम उसके फर्मवेयर को रीड करेंगे और इस फर्मवेयर को किस तरह से यूज़ करना है और इसमें किन किन फाइलों को कैसे सिलेक्ट करना है वो हम इस वीडियो में आपको डिटेल में बताएंगे। तो देखिए सबसे पहले हम यहाँ पर ईएमएमसी जनरल में आप देख सकते हैं मेन टैब पर है और यहाँ पर हम हमारी ईएमएमसी को आइडेंटिफाई करेंगे। तो देखिए हमने चेक बटन पे क्लिक किया क्योंकि हमारी ईएमएमसी जो है वो बीजीए सॉकेट के through easy JTag plus box से कनेक्टेड है। तो देखिए यहाँ पर ईएमएमसी आइडेंटिफाई हो चुकी है। ये देखिए यहाँ पर ईएमएमसी की पूरी इन्फॉर्मेशन आ चुकी है। आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारी ईएमएमसी की पूरी इन्फॉर्मेशन है। और उसके बाद में क्योंकि हमने यहाँ पर रीड सॉफ्टवेयर पार्टीशंस के ऊपर भी टिक लगाया होता तो आप देख सकते हैं जितने भी इसके अंदर जो यूज़र एरिया के पार्टीशंस बने हैं वो सब हमें दिखने लग गए। उसके बाद में हमने यहाँ पर गेट फर्मवेयर वाले ऑप्शन को भी टिक लगाया हुआ था तो यहाँ पर वो भी ऑप्शन दिखने लग गया था। देखिए यूएफआई बॉक्स में क्या होता है कि ये जो एंड्रॉयड वाली इन्फॉर्मेशन होती है और जो ईएमएमसी वाली इन्फॉर्मेशन होती है ये बाय डिफ़ॉल्ट ही आती है, उसके लिए कोई ऑप्शन सिलेक्ट नहीं करना होता है। लेकिन easy JTag के अंदर इसके अंदर ऑप्शन दिया हुआ है। और जो हमारा यूएफआई बॉक्स होता है, यूएफआई बॉक्स हमें ये वाले जो पार्टीशंस होते हैं जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं ये वाले, जिसको कि हम सिर्फ यूजर एरिया में जाकर के ही देख सकते हैं। लेकिन तो जब आप इस रीड सॉफ्टवेयर पार्टीशन पर टिक लगा देते हैं और जब हम ईएमएमसी को आइडेंटिफाई करते हैं, मतलब चेक ईएमएमसी करते हैं, तब ये पार्टीशंस की वो इन्फॉर्मेशन जो यूएफआई बॉक्स हमें यूजर टैब में देखता है वो easy JTag हमें ईएमएमसी इन्फो मतलब इस लॉग्स में ही इन्फो में शो कर देता है। तो ये देखिए दोनों बॉक्स में थोड़ा थोड़ा डिफरेंस है, लेकिन हर बॉक्स का करने का तरीका अलग होता है, तो इसलिए हमने आपको दोनों ही बॉक्सों का तरीका समझा रहे हैं। देखिए जिस तरह से मोबाइल टेक्नीशियंस को यूएफआई बॉक्स इजी पड़ता है और उनका ये कहना होता है कि easy JTag plus टफ होता है, हम इन डाउट्स को क्लियर करने के लिए ही आपको दोनों बॉक्स की ट्रेनिंग साथ में चला रहे हैं। और जिसमें हम easy JTag के भी जो लोगों मतलब जो टेक्नीशियंस के मन में एक मतलब डाउट होता है कि easy JTag plus box tough होता है और यूएफआई जो है इजी होता है, तो वो इस तरह की जो धारणा है उनके माइंड में आती है, हम उसको निकालना चाहते हैं। इस वजह से हम आपको इतना डीपली ये सभी ऑप्शंस इसमें समझा रहे हैं कि यूएफआई बॉक्स में और easy JTag में देखिए ऐसा कुछ नहीं है कि वो टफ है या वो ईजी है, तो ऐसा कुछ नहीं, सभी बॉक्स एक जैसे हैं, बस इनका काम करने का तरीका अलग होता है। तो देखिए ये हमने ईएमएमसी को आइडेंटिफाई किया है।
और अब हम जाएंगे यहाँ पर रीड बाय वेंडर में। अब देखिए यहाँ पर ऐसा होता है कि जब भी हम रीड बाय वेंडर में आते हैं तो यहाँ पर कोई भी फाइलें शो नहीं होती है, क्योंकि जैसे हम यूएफआई बॉक्स में जब उसका यूज़र एरिया वाले टैब को ओपन करते हैं तो यहाँ पर हमें फाइलें दिखने लगती हैं, लेकिन easy JTag plus box के अंदर यहाँ पर फाइलें ऐसे नहीं दिखती है। उसके लिए देखिए आप ऊपर देख सकते हैं, जब हम रीड बाय वेंडर में आते हैं तो नीचे यहाँ पर देखिए वेंडर के सामने एक ऑप्शन होता है ड्रॉप डाउन मेनू, ठीक है। मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ इसको, देखिए इसके बाद यहाँ पर ऑप्शन आते हैं, है ना। जैसे कि जो हमारा यूएफआई बॉक्स होता है वो ऑटोमेटिकली यूजर टैब के अंदर इस तरह के सारे पार्टीशंस दिखाने लगता है। देखिए जैसे कि जो ये पार्टीशंस होते हैं ना, आपने देखा होगा जब हम यूएफआई बॉक्स के यूजर टैब में जाते हैं तो वहाँ पर इस तरह से हमें पार्टीशंस दिखते हैं, तो वो यूजर टैब में वो सारे पार्टीशन दिखा देता है, लेकिन easy JTag नहीं दिखाता है ना। तो easy JTag में अगर हमें पार्टीशन देखना है तो उसके लिए देखिए यहाँ पर हमें अपने चिपसेट का प्लेटफॉर्म सिलेक्ट करना पड़ता है, मतलब वेंडर के अंदर जाकर के ड्रॉप डाउन मेनू पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर हमें चिपसेट सिलेक्ट करना होता है। तो देखिए हमने जो अभी यहाँ पर ईएमएमसी लगाया, आप देख सकते हैं यहाँ पर अगर हम इन्फो में जाते हैं तो ये जो हमने ईएमएमसी कनेक्ट किया है, ये आप इसका साइज देख सकते हैं seven four seven two M B, मतलब ये करीब करीब एट एट जी बी का ईएमएमसी है, ठीक है। और ये हमारा जो मॉडल है ये मोटोरोला का ई टू है, और आप देख सकते हैं इसका जो प्लेटफॉर्म है वो M S M eight six one zero, मतलब ये क्वालकॉम का हैंडसेट है। तो हमें यहाँ पर जो ड्रॉप डाउन मेनू होता है उसमें क्वालकॉम सिलेक्ट करना है। और ये देखिए यहाँ पर अगर आप सही सिलेक्ट नहीं करते हैं तो ये यहाँ पर आपको आइडेंटिफाई करके फाइलें शो नहीं करेगा, ठीक है। तो इसलिए आपका जो भी प्लेटफॉर्म है आप सबसे पहले यहाँ पर देख सकते हैं। और अगर देखिए अगर सपोज हमारे पास ईएमएमसी ब्लैंक है और अगर ये एंड्रॉयड की इन्फॉर्मेशन नहीं भी आती है तो हम यहाँ पर क्लिक करके ट्राई कर सकते हैं। जैसे कि अगर हमें लगता है कि आ, ये एम टी के का है तो आप एम टी के सिलेक्ट कर सकते हैं, स्पेटर में तो स्पेटर, मतलब देखिए वैसे तो नॉर्मली आपको इतना काम करते करते एक्सपीरियंस हो ही जाता है कि हम ईएमएमसी देख करके समझ जाते हैं कि पर्टिकुलरली किस फ़ोन के लिए है, किस फ़ोन से निकाला। लेकिन कभी ऐसा होता है कि आपको नहीं पता कि आपके पास मतलब ऐसी ईएमएमसी पहले से कहीं रखा हुआ है या आपने आ, निकाला तो भूल गए, आपको पता नहीं है, तो ऐसा उसमें कोई इतनी बड़ी प्रॉब्लम नहीं होता। अगर क्वालकॉम नहीं है और आपने यहाँ पर चेक किया, अगर वो एरर देता है तो आप इसके बाद एम टी के में या सैमसंग में देख सकते हैं। तो देखिए इतनी कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं होती है, ठीक है। अब देखिए हम यहाँ पर जैसे हमें तो पता है कि हमारा हैंडसेट ये मोटोरोला का ई टू है और जिसका क्वालकॉम प्रोसेसर, तो हम डायरेक्टली यहाँ पे क्वालकॉम सिलेक्ट कर लेंगे। देखिए यहाँ पे चिपसेट सेलेक्ट करने के बाद नीचे एक और ऑप्शन होता है फाइंड पार्टीशन टेबल। तो हम जैसे यहाँ पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर दो ऑप्शन आते हैं, एक फ्रॉम डिवाइस होता है, एक फ्रॉम इमेज होता है। देखिए इन दोनों ऑप्शंस का मतलब ये है, जैसे आप इसको अगर एक बार ध्यान से पढ़ते हैं तो क्या लिखा हुआ है यहाँ पर, फ्रॉम डिवाइस। इसका मतलब ये है कि जो आपके डिवाइस मतलब जो चिप्स आपने कनेक्ट मतलब जो ईएमएमसी कनेक्ट किया है उसके अंदर के पार्टीशन आपको शो करेगा। और अगर आपने किसी और हैंडसेट के अगर पहले से शो करे हुए हैं, मतलब पहले से रीड किया हुआ है, तो आपको उसके लिए फ्रॉम इमेज करना पड़ेगा, then आपको लोकेशन उसको देना पड़ेगी। तो अभी हम फिलहाल में डिवाइस के पार्टीशन देखना चाहते हैं तो हमने इस पर क्लिक किया डिवाइस पर, और देखिए ये हमारी ईएमएमसी को स्कैन करते हुए ये देखिए अब ये हमारे इसके अंदर जो यूज़र टैब के अंदर पार्टीशंस होते हैं वो हमें शो होने लग गए हैं। तो देखिए इस तरह से हमारा जो easy JTag plus box होता है उसका जो यूज़र एरिया होता है उसके अंदर से हम हम फर्मवेयर को या किसी भी फाइल को, जैसे अगर आप चाहें सिक्योरिटी फाइल आपको रीड करना है तो आप यहाँ से कर सकते हैं, या फिर पर्टिकुलर आपको यहाँ से पूरी फर्मवेयर रीड करना है। जैसे कि देखिए अगर ये मोटो ई टू को आपने कनेक्ट करा और आप चाहते हैं कि इसकी फर्मवेयर को आप डाउनलोड करके और किसी भी फ़ोन में फ्लैश टूल के थ्रू या एमएमसी बॉक्स के थ्रू, मतलब जैसे भी आप यूज़ करना चाहें वैसे उस फाइल को यूज़ कर सकते हैं यहाँ से रीड करने के बाद में। तो देखिए हम आपको यहाँ से रीड करके बताने वाले हैं कि किस तरह से हम मोटोरोला ई टू की या किसी और क्वालकॉम वाले फ़ोन की किस तरह से फर्मवेयर को रीड कर सकते हैं। सबसे पहले आप देख सकते हैं क्योंकि ये एक टेस्टेड ईएमएमसी है और ट्रेनिंग पर्पस के लिए हमने एक चालू फ़ोन से इसे भी निकाला है। देखिए फ्रेंड्स, आप लोगों के लिए हमने इतने सारे चालू फ़ोन की ईएमएमसी निकाल दी है। मतलब देखिए ये फ़ोन पुराना हो चुका है, इसकी वैल्यू कुछ नहीं है, लेकिन हम हमारी वीडियो से हमारे व्यूअर्स को बहुत सारी वैल्यूज़ देने का मन रखते हैं। इसलिए आप लोगों के लिए हम जो यूजलेस हो गए फ़ोन है या जो यूज़ नहीं करते उन फ़ोनों की ईएमएमसी को, चालू फ़ोन की ईएमएमसी को आप लोगों को प्रैक्टिकल करने के लिए तो या फिर ट्रेनिंग, मतलब प्रैक्टिकल या ट्रेनिंग के लिए हम निकाल देते हैं फ़ोन से। तो देखिए ये हमारे मोटोरोला ई टू की आ, जो है ईएमएमसी है, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। अब हमें इसकी फर्मवेयर रीड करना है। तो देखिए आप देख सकते हैं यहाँ पर सारे पार्टीशन दिख रहे हैं, ये वो पार्टीशन हैं जो इस ईएमएमसी के यूज़र पार्टीशन में, और इन सभी फाइलों के अंदर हमारी फर्मवेयर भी है और हमारा सिक्योरिटी फाइल भी है। देखिए सिक्योरिटी फाइल का क्राइटेरिया जो है वो हम आपको बता देते हैं। ये देखिए एक नोटपैड फाइल में हमने आपको उसका क्राइटेरिया बताया हुआ जो हमने यूएफआई बॉक्स के ट्रेनिंग लेसन एट के अंदर भी बताया था कि इस तरह का एक क्राइटेरिया होता है। देखिए ये नोटपैड फाइल आप डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। इसमें देखिए सभी चिपसेट के हिसाब से, मतलब प्रोसेसर के हिसाब से हमने यहाँ पे सिक्योरिटी के लिए किन किन फाइलों को बैकअप करना होता है वो यहाँ पर नोटपैड में लिखा हुआ है। और इसके अलावा टाइम के साथ कुछ और फाइलें इसमें ऐड हो चुकी है, तो आप इस नोटपैड फाइल को डाउनलोड करने के बाद उसमें बाद में ऐड कर सकते हैं अपने एक्सपीरियंस के हिसाब से। देखिए क्योंकि ऐसा ज़रूरी नहीं है कि हमने आपको जितने सिक्योरिटी फाइलों के पार्टीशंस के बारे में बताया तो वही रीड करना है, क्योंकि जैसे जैसे टाइम के साथ एंड्रॉयड सिस्टम अपडेट हो रहा है ऐसे इसमें बहुत सी फाइलों में चेंजेस भी हो चुका है। तो हमने जो ये फाइल, मतलब जो ये सिक्योरिटी फाइलों का जो क्राइटेरिया बनाया हुआ है वो अभी करीब करीब 2019 के आसपास बनाया हुआ था, जब से नोटपैड फाइल हम यूज़ कर रहे हैं। और नॉर्मली देखिए हमें हर चिपसेट के हिसाब से ये याद हो चुका है कि हमें किस चिपसेट के लिए कौन सी फाइल का सिक्योरिटी का बैकअप करना है। लेकिन देखिए फ़िलहाल में हम यहाँ पर सिक्योरिटी फाइल की बात नहीं कर रहे हैं, हम यहाँ पर पूरे फ़ोन की फर्मवेयर की बात कर रहे हैं। तो देखिए जब भी हमें किसी हैंडसेट का अगर पूरा फर्मवेयर रीड करना है तो उसके लिए देखिए जब हम पार्टीशन को फाइंड करते हैं तो फाइंड करने के बाद में देखिए ऊपर ये पार्टीशन जो है इस पर हमें पूरे पर टिक करना है। यहाँ पर टिक लगाने से होता ये है कि सारे पार्टीशन सिलेक्ट हो जाते हैं। लेकिन देखिए यहाँ पर हमको इसके अंदर से यूज़र डेटा को हटाना है। देखिए यूज़र डेटा को हम इसलिए यहाँ से हटा रहे हैं क्योंकि अगर हम इस यूज़र डेटा को सिलेक्ट करते हैं, क्योंकि देखिए इस फ़ोन में जो एमएमसी लगा है वो एट जी बी का लगा हुआ है और इसमें एट जी बी में पूरा ही फर्मवेयर का साइज नहीं होता है। अगर हम इस यूज़र डेटा मतलब इस यूज़र डेटा पार्टीशंस की बात करें तो ये वो पार्टीशन होता है, जैसे एग्जांपल के लिए कोई फ़ोन है अगर उसके अंदर सिक्सटीन जी बी की एमएमसी है, जैसे एग्जांपल के लिए हम सैमसंग जे सेवन के ऊपर बात करते हैं, जैसे सैमसंग जे सेवन दो हज़ार पंद्रह है जिसके एम एम सी सिक्सटीन जी बी का आता है, उसकी अगर हम फर्मवेयर की बात करें तो जिप फॉर्म में करीब वो तीन से साढ़े तीन जी बी का आता है और फ़ोन में राइट होने के बाद चार से साढ़े चार जी बी का हो जाता है। तो मतलब उस सिक्सटीन जी बी का एम एम सी का जो ओरिजिनल साइज होता है वो फोर्टीन पॉइंट फिफ्टी सिक्स होता है। उसमें से अगर हम फोर पॉइंट फाइव फर्मवेयर का भी साइज अगर मान ले तो यूज़र एरिया का साइज कुछ दस जी बी के समथिंग होता है। वैसे ही अभी जो हमारी इसमें एमएमसी हमने मोटोरोला ई टू की जो लगा रखी है, तो इस मोटो ई टू की जो एमएमसी है उसका टोटल साइज जो है वो कुछ साढ़े सात जी बी के समथिंग है, मतलब सेवन टू ऐसा एम बी था कुछ। तो इसका मतलब ये है कि करीब साढ़े सात जी बी का इसमें साइज है। और इसमें से ऑपरेटिंग सिस्टम की अगर हम बात करें तो जिप फॉर्म में वो वन पॉइंट फाइव जी बी का होता है और एक्सट्रैक्ट होने के बाद करीब करीब दो सवा दो जी बी के समथिंग उसका ओरिजिनल साइज होता है। तो उस तरह से हमारी जो इस फ़ोन की अगर हम इस यूज़र डेटा को देखें, यहाँ पर आप देख सकते हैं जिसका 5.0.5 साइज है, जो कि हमारे को फर्मवेयर पोर्शन में कोई मतलब का नहीं है, तो इससे हम स्किप कर सकते हैं। तो देखिए हमने यहाँ से ऊपर पार्टीशन पर टिक लगाया था जिससे सारे पार्टीशन सिलेक्ट हो गए थे और हमने यूज़र डेटा को इसमें अनटिक कर दिया। अब देखिए इसमें बहुत से यूज़र्स को डाउट आ सकता है कि क्या इस फर्मवेयर के अंदर आई एम एस से रिलेटेड सिक्योरिटी फाइल्स आ सकती हैं और अगर हम किसी और फ़ोन में राइट करेंगे तो क्या हमारी वो फाइलें भी उसके अंदर रीड होंगी। तो देखिए ऐसा है कि अगर हम किसी फ़ोन के सिक्योरिटी फाइलों को रीड कर भी लेते हैं अगर, तो हम जब भी किसी फ़ोन के ऊपर काम करते हैं तो पर्टिकुलर हम तो उसी आई का बैकअप की जो सिक्योरिटी फाइलों का बैकअप लेते हैं उसे ही राइट करते हैं। तो देखिए सिक्योरिटी फाइलों के ऊपर आप अभी इस वीडियो में बात ना करें क्योंकि उसके लिए तो हम पर्टिकुलर एक अलग लेसन बनाएंगे। तो अभी हम फिलहाल में यहाँ पर फर्मवेयर की ही बात करने वाले हैं, तो इसलिए हमारे जितने भी यूजर्स हैं वो अभी फिलहाल में सिक्योरिटी पोर्शन के ऊपर अभी इस वीडियो में बात ना करें, क्योंकि इस पर आप इस पर अभी जो हम आपको बताना चाह रहे हैं वो पर्टिकुलर किसी फ़ोन से हम फर्मवेयर रीड करने के लिए बात कर रहे हैं। तो देखिए जैसे ही हम यहाँ पर आ, इस फ़ोन के अंदर यूज़र एरिया को हटा देते हैं तो ये हमारा प्योर एक फर्मवेयर का टोटल साइज बन जाएगा जो भी हमारी इसके अंदर फाइलें रीड होंगी। क्योंकि जैसे हम यूएफआई बॉक्स के अंदर जब एक्सक्लूड यूज़र लेते हैं तो उसमें ओनली फर्मवेयर वाला पोर्शन आता है, तो वैसा ही यहाँ पर इस फ़ोन के अंदर हम अगर यूज़र डेटा हटा देते हैं तो बाकी जितने भी फाइलें होंगी वो सभी हमारी फर्मवेयर का पोर्शन होंगी। और अगर हम चाहें तो इसमें से जो मॉडेम एम एस टी वन और मॉडेम एम एस टी टू होता है इसे अनटिक कर सकते हैं क्योंकि इसके अंदर आई एम ई आई होता है, तो हम चाहें तो इसे अनटिक कर सकते हैं। या फिर अगर हम इसे रीड भी कर लेते हैं तो जिस भी फ़ोन में जब भी हम राइट करेंगे तो वैसे भी हम उस फ़ोन के बाद में सिक्योरिटी फाइलों को राइट करते हैं तो ये रिप्लेस हो जाएंगे। इस वजह से देखिए हमने इस वीडियो में आपको यही कहा कि आप इसमें सिक्योरिटी पोर्शन के ऊपर बात ना करें, क्योंकि उसके ऊपर हम पर्टिकुलर अलग लेसन बनाएंगे। तो देखिए अगर आप यहाँ पर यूज़र डेटा छोड़ करके बाकी सारी फाइलों को रीड कर भी लेते हैं तो हमें किसी भी तरह से कोई प्रॉब्लम्स नहीं होना है, ठीक है। और अब देखिए इतने पार्टीशंस को सिलेक्ट करने के बाद हम यहाँ पर रीड बटन पर क्लिक करेंगे। रीड बटन पर क्लिक करते देखिए यूएफआई बॉक्स हमें जो है फोल्डर की लोकेशन देता है। तो हम फिलहाल में अभी डेस्कटॉप पर एक न्यू फोल्डर बनाएंगे और उस फोल्डर का जो है हम उसका नेम जो देंगे वो मोटो ई टू देंगे, मोटो ई टू। देखिए इस तरह से हमने उसका नाम दिया है। ये देखिए मोटो ई टू हमारा फोल्डर का नेम यहाँ पर आ चुका है और ये जो फर्मवेयर है उसकी रीड होने लगी है। देखिए ये आप देख सकते हैं यहाँ पर रीडिंग स्टार्ट हो चुकी है। और जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये एमएमसी करीब करीब इसमें ओरिजिनल साइज साढ़े सात जी बी आ रहा है, मतलब ये एट जी बी की एमएमसी है। और अभी मैंने आपको बताया कि एट, जैसे एमएमसी एट जी बी की, लेकिन फर्मवेयर उसमें एट जी बी की नहीं होती। फर्मवेयर का साइज अगर जिप फॉर्म में हम बात करें तो मोटो ई टू की कुछ डेढ़ जी बी के समथिंग होती है, जो कि एक्सट्रैक्ट होने के बाद दो सवा दो जी बी के समथिंग हो जाती है। तो उस हिसाब से हमारी जो इसकी आ, जो हम रीड बाय वेंडर से जो इसकी फर्मवेयर को रीड कर रहे हैं तो वो करीब करीब सवा दो जी बी या ढाई जी बी के समथिंग बनना चाहिए, ठीक है। तो इस तरह से देखिए ये कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो आपको एक्सपीरियंस से ही पता चलती हैं, तो इस वजह से हम भी हमारे एक्सपीरियंस से बता रहे हैं। हो सकता है इसमें कुछ गलतियां हमसे भी हो सकती हैं, ठीक है, पर जैसे जैसे आप इस तरह के कामों को करते जाएंगे तो आपको भी इन चीज़ों का एक्सपीरियंस होता जाएगा। हालांकि देखिए कोई भी इंसान कभी भी परफेक्ट नहीं होता है, इसलिए मैं ऐसा नहीं कहूँगा कि मैं जो भी तरीके आपको बता रहा हूँ वो बिल्कुल सही है और इसके अलावा अगर कुछ कोई आपको बताता है तो गलत है। देखिए ऐसा नहीं है, मैं भी अपने एक्सपीरियंस से आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ और अगर आप इससे कुछ सीख सकते हैं तो ये काफ़ी अच्छी बात होगी। और अगर फिर भी आपको इसमें कुछ डाउट है तो आप इस वीडियो के ऊपर जो है क्वेश्चन कर सकते हैं और मैं आपको इसके बारे में जितना हो सकता है उतना कमेंट में आपको इसके बारे में बता दूंगा। बाकी आप अपने एक्सपीरियंस से जितना सीखेंगे वही आपको लाइफ टाइम काम आएगा। अब देखिए जो हमारी ये रीड हो रही है इस फाइल को भी हम सर्च कर लेते हैं, क्योंकि जो डेस्कटॉप पर हमारी रीड हो रही है, देखिए डेस्कटॉप पर जाने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर ये हमारा मोटो ई टू करके फोल्डर, देखिए ये हमारी फर्मवेयर रीड होना स्टार्ट हो गई है। आप देख सकते हैं यहाँ पर ये एक्सएमएल फाइल भी बन रही है, जो कि नॉर्मली हम जैसे किसी क्वालकॉम फ़ोन को अगर फ्लैश करते हैं तो आपको भी पता है कि उस क्वालकॉम फ़ोन की जो फर्मवेयर होती है उसके अंदर रॉ प्रोग्राम एक्सएमएल करके फाइल होती है, जिसे हम क्यूफिल या फिर किसी भी जैसे या फिर हम यू एम टी के क्यू सी फायर से फ्लैश करते हैं या और कोई क्वालकॉम के फ्लैश टूल को अगर यूज़ करते हैं तो उसके अंदर इसी फाइल को सिलेक्ट करके हम फ्लैश कर दें। तो देखिए जो रीड बाय वेंडर से हम फर्मवेयर को रीड कर रहे हैं वो ऐसे ही फर्मवेयर जनरेट कर रहा है जो कि हमारा जो हम नेट से डाउनलोड करते हैं, देखिए उसी पैटर्न में ये हमारी फर्मवेयर को रीड किया जा रहा है। और देखिए यहाँ पर एक्सएमएल फाइल भी बन चुकी है। तो इसे आप किसी भी और टूल से के थ्रू भी यूज़ कर सकते हैं, किसी मतलब सेम मॉडल के अंदर ही। जैसे हम मोटो ई टू के लिए अगर ये फर्मवेयर रीड कर रहे हैं तो आप और भी किसी मोटोरोला ई टू के अंदर इस फर्मवेयर को राइट कर सकते हैं, चाहे easy jtag से या फिर और किसी यूएसबी वाले फ्लैश टूल से। मतलब ज़रूरी नहीं है कि इस फाइल को रीड करने के बाद आपको ईएमएमसी बॉक्स से चलाना होगा, आप इसे किसी भी अदर टूल से भी राइट कर सकते हैं, क्योंकि ये एज अ फर्मवेयर रीड हो रही है, ठीक है। ये डंप फाइल के फॉर्म में रीड नहीं हो रही है, ये जो फाइल रीड हो रही है वो हमारी एज अ फर्मवेयर रीड हो रही है, जिसे हम किसी भी यूएसबी वाले फ्लैश टूल से, जैसे क्यूफिल या फिर यूएमटी का जो क्यूसीफायर होता है या और भी कोई टूल होते हैं क्वालकॉम फ्लैशिंग, या आप किसी भी टूल को यूज़ कर सकते हैं इस फाइल से जो हम अभी रीड कर रहे हैं। जो हम रोम वन में जाकर के सिलेक्ट करते हैं 512 या फिर ईएमएमसी के साइज के हिसाब से, वो हमारी डंप होती है। और देखिए ये डंप फाइल नहीं है, ठीक है ना, ये सेम टू सेम एक फर्मवेयर हम रीड कर रहे हैं, ठीक है ना। तो इसमें कंफ्यूज ना हो आप, इसलिए हम इसके ऊपर हमने पर्टिकुलर एक लेसन बनाया, क्योंकि देखिए इससे पहले का जो हमने लेसन थ्री बनाया था उसके अंदर हमने आपको बता दिया था कि जो हमारा डंप होता है उसको हम यहाँ से ईएमएमसी जनरल वाले टैब से रीड करते हैं, और जो यूज़र एरिया की जो डंप होती है उसके अंदर इसको रोम वन कहा जाता है, ठीक है ना। तो ये कंफ्यूजन आपको ना हो, उसके लिए हमने इस लेसन फोर के अंदर आपको एक फर्मवेयर रीड करके बताइए। और देखिए जब हम सिक्योरिटी पोर्शन के ऊपर एक पर्टिकुलर डिटेल में लेसन बनाएंगे तो उसमें हम आपको सिक्योरिटी के बारे में सब बताएंगे कि किस तरह से इसके अंदर सिक्योरिटी फाइल हमें रीड या राइट करना होती है। इसी वीडियो के अंदर मैं आपको एक और इम्पोर्टेंट बात बताना चाहूँगा। आपका इसमें ध्यान गया है नहीं गया मुझे नहीं पता, लेकिन आप देखेंगे यहाँ पर एक सीआईडी फाइल भी आती है। आप लोगों को शायद पता है या नहीं, लेकिन मोटोरोला के हैंडसेट के अंदर हमें सीआईडी का बैकअप भी लेना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि इसके अंदर सीआईडी की फ़ाइल होती है और बाकी हैंडसेट के अंदर सीआईडी सिर्फ नंबर ईएमएमसी के अंदर ही होता है, लेकिन इस फ़ोन के अंदर मोटोरोला के हैंडसेट के अंदर सीआईडी की फ़ाइल होती है जो कि बहुत ज़्यादा मैटर करती है। देखिए फाइल हो सकता है रीड होने में टाइम ले सकती है, तो वीडियो को हम थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड मोड पे रखेंगे ताकि हमारे व्यूअरों का टाइम वेस्ट ना हो।
तो देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा यहाँ पर जो है फर्मवेयर पूरी तरह से रीड हो चुका है और हम इस फोल्डर में चेक करते हैं। देखिए यहाँ पर, तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारी फर्मवेयर जो है वो रीड हो चुकी है और इसे हम किसी भी और फ़ोन पे यूएसबी से यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मोटोरोला E2 मतलब सेम मॉडल के ऊपर, किसी भी सेम मॉडल के ऊपर हम इस फाइल को यूज़ कर सकते हैं और किसी भी आ, किसी भी टूल से, जैसे क्यूफिल, क्यूसी फाइल, किसी भी टूल से इस फर्मवेयर को उसके ऊपर हम उस सेम मॉडल के लिए हम इसे यूज़ कर सकते हैं। तो तो देखिए फ्रेंड्स, इस वीडियो में हमने आपको Read Firmware by Vender के थ्रू किसी भी फ़ोन में से उसकी फर्मवेयर को रीड करना बताया। और देखिए इस तरह की फर्मवेयर को हम चाहे तो किसी भी फ्लैश टूल से भी राइट कर सकते हैं या फिर हम इसे राइट बाय वेंडर से भी राइट कर सकते हैं, क्योंकि जैसे हमारे यूएफआई बॉक्स के अंदर फ्लैश इमेज करके एक टैब होता है जहां से हम फ्लैश करते हैं किसी भी फ़ोन को, मतलब उसकी फर्मवेयर को। वैसे ही जो हमारा easy JTag plus box होता है इसके अंदर यहाँ पर उसे राइट बाय वेंडर कहा जाता है। तो राइट बाय वेंडर को हम नेक्स्ट लेसन में कवर करेंगे और उसके अंदर हम क्वालकॉम और एमटी के दोनों ही हैंडसेट को राइट बाय वेंडर से आपको फ्लैश करके बताएंगे। और देखिए इसमें आपको कंफ्यूज होने की मेरे हिसाब से ज़रूरत नहीं होना चाहिए, क्योंकि जो हमारा यूज़र एरिया होता है उसकी डंप भी बनाई जा सकती है 512 एमबी या फिर जो हमारा एमएमसी का साइज होता है उसके हिसाब से। लेकिन हमने यहाँ पर जो आपको Read Firmware by Vender बताया है ये वही ऑप्शन है जैसा हमारा यूएफआई बॉक्स के अंदर यूज़र एरिया होता है, जहाँ से हम सिक्योरिटी फाइल या पर्टिकुलर फर्मवेयर या फिर पूरे एरिया की किसी भी एक फाइल को या पूरे फाइल को रीड करते हैं वैसे ही। तो आप कंफ्यूज ना हो, इसलिए हमने आपको इस easy JTag plus box के लेसन के अंदर यूएफआई के बारे में भी साथ में बताते गए ताकि आपको कंफ्यूजन ना हो। तो उम्मीद करते हैं इस वीडियो से आपको बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। अगर हमारा वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि इस तरह के नॉलेजेबल वीडियो हम हमारे व्यूअर्स के लिए बनाते रहते हैं। Thanks for watching.